दोस्तों क्या आपको भी मुँ में बार-बार छालो की समस्या होती है तो आज हम इस वीडियो में इसी के बारे में बात करने वाले हैं दोस्तो वीडियो सुरू करें इससे पहले चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे, वीडियो को लाइक कर दीजे, चलिए अब वीडियो को सुरू करते हैं तरीन में हो रहे होर्मोनल बदलाव, पोशन की कमी और खराब होरल हेल्थ के कारण बार-बार चालों की समस्या होना स्वाभाविक है। मुह में होने वाले चालों की कारण, खाने पीने में और बोलने में काफी परिशानी का सामना करना पड़ता है। आईए जानते हैं क्यों और किन कारणों से बार-बार चालों की समस्या होती है। संत्रा, अनानस, इमली और स्ट्रॉबेरी जैसे एसिडिक फूड्स के अधिक सेवन की कारण भी आपको चाले की समस्या हो सकती है। क्योंकि जीव का पीएच लेवन इन फूड्स से प्रभावित होने लगता है। महिलाओं में पीरिट्स के दोरान सरीर में होने वाले हॉर्मोनल परिवर्तन भी मुव में चाले बनने का एक बड़ा कारण हो सकते है। खराप औरल हेल्थ जैसे के बैक्टिरियल और फंगल इन्फेक्शन के कारण मुव में बार-बार चाले होना बहुत ही स्वाबावित बात है। किसी भी तरह की फूड एलर्जी या बार-बार हो रहे बैक्टिरियल इन्फेक्शन बाव थलसर की समस्या का कारण बन सकते हैं। सरीर में पोशक तत्वों की कमी के कारण भी मुव में चाले की समस्या हो सकती है। विटामिन B12 की कमी होने पर जीब और गाल के अंद्रुनी हिसों में चाले की समस्या होती है। बार-बार हो रहे मुँके चालो की समस्या के लिए आप डॉक्टर की सला भी ले शकते हैं। इंफोर्मेशन अची लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेर ज़रूर करें साथ येसी हेल्थ रिलेटेड टिप्स के लिए विटामिन आयोरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तन्यवाद